लोकसभा चुनाव को लेकर बिहार में राजनीतिक पारा हाई है। सबकी नजरें मुख्यमंत्री नीतीश कुमार टिकी हैं। राजनीतिक गलियारे में चर्चा है कि नीतीश कुमार 2024 में एक बार फिर से साख की राजनीति कर सकते हैं। वो खरमास बाद दही चूड़ा के मौके पर जीत हार से परे जाकर 2024 को लेकर फैसला ले सकते हैं। बिहार की राजनीति इन दिनों अबूझ पहेली के रास्ते उतर चुकी है। खासकर नीतीश कुमार देश की राजनीति को किस दिशा में ले जाना चाह रहे हैं, ये साफ नहीं हो पा रहा है। आईएनडीआईए गठबंधन में उनकी कोई सुन नहीं रहा है। परस्पर विरोधी बयान भी आ रहे हैं। बीजेपी उनके लिए दरवाजा खिड़की सब बंद कर चुकी है। ऐसे में नीतीश कुमार के सामने ये यक्ष प्रश्न तो है ही। ऐसा इसलिए कि हर बार दबाव की राजनीति के आगे कुछ नया कर जाते हैं। मसलन आईएनडीआईए में रहकर राष्ट्रपति हेतु कांग्रेस उम्मीदवार प्रणब मुखर्जी को वोट देना या फिर महागठबंधन में रहकर राष्ट्रपति हेतु बीजेपी उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू को पार्टी का वोट देना। ऐसे कई निर्णय हैं जो आम अनुमान से परे होते हैं। 2014 के लोकसभा चुनाव के दौरान ये जानते हुए कि अकेले चुनाव में जाने से नुकसान होगा, पर वह गए और नुकसान भी उठाया। वर्तमान भी जेडीयू की चौखट पर कुछ ऐसी ही दस्तक देते दिख रहा है। बिहार की राजनीति पर गौर करें तो अभी तक नीतीश कुमार ने कांग्रेस और आरजेडी के साथ मिलकर एक भी लोकसभा का चुनाव नहीं लड़ा। गठबंधन की राजनीति के माहिर नीतीश कुमार ने तब सिर्फ अपनी पार्टी और खुद के राजनीतिक साख को देखा और न महागठबंधन के तरफ गए और न एनडीए की तरफ। दरअसल विरोध के लिए सिर्फ विरोध की राजनीति नहीं करते, कभी कभी उसूल की राजनीति का ख्याल कर वह एक नया इतिहास बना डालते हैं। 2014 का लोकसभा चुनाव के समय नीतीश कुमार वाम दल के साथ अकेले इसलिए चले गए कि उन्हें नरेंद्र मोदी का चेहरा पीएम के रूप में पसंद नहीं था। नीतीश कुमार तब लालकृष्ण आडवाणी को बतौर प्रधानमंत्री समर्थन करना चाहते थे, लेकिन बीजेपी पूरी ताकत के साथ नरेंद्र मोदी के साथ खड़ी थी। दरअसल नरेंद्र मोदी का कट्टर हिंदूवादी चेहरा, गुजरात में हुआ गोधरा कांड आदि ऐसे कई बातें थी जो नीतीश कुमार के सेक्युलरिज्म के विरुद्ध थी। सबसे पहले नरेंद्र मोदी के बिहार आगमन के दौरान पहले से निर्धारित भोज को कैंसिल कर नीतीश कुमार ने ये संकेत भी दे डाला कि जेडीयू नरेंद्र मोदी वाली बीजेपी के साथ नहीं है और वह चुनाव में सीपीआई के साथ गठबंधन कर उतरे। 2014 की लोकसभा में तब बीजेपी को बिना नीतीश कुमार 22 सीटें हासिल हुई थी। तब बीजेपी ने 31 सीटों पर ही चुनाव लड़ा था और बाकी 9 सीटों में से 6 लोजपा और 3 सीटें उपेंद्र कुशवाहा की तत्कालीन रालोसपा को दी थी।
वहीं नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू अड़तीस लोकसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ी और महज दो सीट ही जीत पाई। तब कांग्रेस को दो तो आरजेडी को केवल चार सीटों से संतोष करना पड़ा था। हालांकि नीतीश कुमार ने इंडिया गठबंधन को विस्तृत आधार दिया। वैसे वैसे दल को एक साथ लाया जो एक दूसरे के धुर विरोधी थे। पर इंडिया गठबंधन में शुरुआत से ही नीतीश कुमार को तवज्जो नहीं दिया जा रहा था। असहमति के कई ऐसे मुद्दे आए जहां नीतीश कुमार अलग थलग नजर आए। मसलन गठबंधन के नाम के साथ ही असहमति की कहानी शुरू हुई। ऐसी चर्चा है कि नीतीश कुमार गठबंधन का नाम इंडिया नहीं चाहते थे, पर उनकी इच्छा के विपरीत इंडिया पर ही सहमति बनाई। सूत्र बताते हैं कि नीतीश कुमार ने भाषा को लेकर सवाल उठाया। इंडिया गठबंधन के कई नेताओं की ओर से अंग्रेजी में संबोधन के विरुद्ध थे। सीट शेयरिंग पर प्राथमिकता से बात करने की बात इंडिया गठबंधन की पहली बैठक में तय हुई थी, लेकिन चौथी बैठक के बाद भी यह नहीं हो पाया। Common minimum programme, common agenda, चुनाव चिन्ह, झंडा और यहां तक कि सम्मिलित रूप से आम सभा तक की बात नहीं हो पाई। जब कभी नीतीश कुमार ने इन विषयों पर टिप्पणी की, कांग्रेस की तरफ से प्रतिकार आ गया। कन्वेनर पद को लेकर कई बार जेडीयू नेताओं ने सवाल उठाए, मगर यह आवाज भी नहीं सुनी गई।